नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 26 अक्टूबर 2019 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर। वार के स्वामी शनिदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज शनिवार है, कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की आज त्रयोदशी तिथि है, जो कि दिन में तीन बजकर के छियालीस मिनट तक है और इसके पश्चात चतुर्दशी तिथि है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है, प्रातःकाल आठ बजकर के अट्ठाईस मिनट तक और इसके पश्चात हस्त नक्षत्र है। वैधृति योग एवं वणिज करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज कन्या राशि में रहेंगे और अभिजीत मुहूर्त का समय ग्यारह बजकर के उन्नीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के चार मिनट तक का होगा। राहुकाल का समय प्रातः नौ बजे से साढ़े दस बजे तक का है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य अभिजीत मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। जिस कार्य से आपको चिरकाल तक लाभ लेना हो, ये अभिजीत मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज शनिवार और चतुर्दशी तिथि, रिक्ता तिथि और शनिवार का संयोग है। साथ ही साथ आज नरक चतुर्दशी है, मास शिवरात्रि है, हनुमत जयंती है। कई सारे दर्शकों ने यह प्रश्न पूछा था कि चौमुखी दीपक तो चतुर्दशी के दिन निकाला जाता है। मुझे लगा था कि आप सबों को जानकारी होगी। अब आज मैं आपको बता दूं कि बिल्कुल नरक उद्देश्य न, नरक के उद्देश्य से चतुर्दशी को आज दीपदान किया जाता है, लेकिन त्रयोदशी को यम के उद्देश्य से, अकाल मृत्यु से बचने हेतु दिया दीप यम को दान किया जाता है। तो आज भी किया जाता है, नहीं चतुर्दशी को भी किया जाता है और त्रयोदशी को भी। आज हनुमत जयंती, मास शिवरात्रि, शनिवार का दिन अद्भुत संयोग बन गया है। शनिदेव अगर आपको पीड़ित कर रहे हैं, शनिदेव के कारण अगर आप कष्ट पा रहे हैं, तो आज के इस महान संयोग का लाभ उठाइए। दिव्य महाप्रयोग में शनिदेव के कष्ट से मुक्ति हेतु आपको मैं एक प्रयोग बताऊंगा। दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की।
राहु mithun राशि में संचरण कर रहे हैं, मंगल और चंद्रमा युति बनाकर कन्या राशि में संचरण कर रहे हैं, शुक्र और सूर्य तुला राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं देव गुरु बृहस्पति बुध के साथ वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं और शनिदेव केतु के साथ युति बनाकर धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर, जिस नाम से आप समाज में जाने जाते हैं उस प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले तो अगर आप दीर्घकालिक रोग से पीड़ित हैं, यानी कोई ऐसा रोग जो आपको दीर्घकाल से पीड़ित किए हुए हो, तो सायंकाल आज आपको वैसे तो विशेष विधि भी बताई गई है स्नान की, सामान्य विधि से भी अगर आप स्नान कर लेते हैं, नियम कहता है कि स्नान से मुक्ति हेतु नीम के पत्ते को जल में डालकर उसे खौला दीजिए, उबाल दीजिए और उसी उबले जल से स्नान कर लीजिए। स्नान करने भर मात्र से दीर्घकालिक रोग से मुक्ति मिल जाती है। शनिदेव किसी भी प्रकार से अगर आपको पीड़ित कर रहे हैं तो आज शनिदेव को तेल जाकर के चढ़ाइए। तेल चढ़ाने से शनिदेव के कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। और हनुमान जी के मंदिर में जाकर के अगर हनुमान जी के सम्मुख तिल तेल का दिया जलाकर हनुमान जी को सुंदरकांड का पाठ सुनाया जाए तो भी आज शनि जनित सभी समस्याओं से मुक्ति मिल जाती है। और आज भी सायंकाल आपको चौमुख चौमुखी दीपक अवश्य घर के दरवाजे के पास ही जला देना चाहिए, ये जरूर कर लीजिएगा। तो ये रहा आज का दिव्य महाप्रयोग। अब दिव्य महाप्रयोग के बाद चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि mesh राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज षष्ठम भाव में संचरण कर रहे हैं। हालांकि चंद्रमा मंगल के साथ है, चंद्र मंगल योग का निर्माण हो रहा है। दूसरों के लिए आज आप प्रेरणा का स्रोत बन सकते हैं। अपने धैर्य से, अपनी चुप्पी से किसी को भी आज आप पराजित कर सकते हैं। असल में अगर देखा जाए तो आपका स्वभाव है बहुत जल्दी धैर्य खो देना, बहुत जल्दी लड़ और भिड़ जाना। अगर आज आप अपने स्वभाव के विपरीत काम करें तो आज आपका शत्रु भी घुटने टेक देगा। आज आपकी मानसिक ऊर्जा चरम पर रहने वाली है, उसका सही ढंग से इस्तेमाल करिए और आगे बढ़ते चले जाइए। परिवार या जीवन साथी के साथ अगर अनबन चल रही है तो आज वो खत्म हो जाएगी और प्रॉपर्टी से संबंधित कोई पुराना मसला है आज वो सुलझ जाएगा। संतान की प्रगति आपके लिए एक शुभ सूचना है और जो भी आपने अच्छे कर्म किए हैं उसी का शुभ फल आपको आपके बच्चे की सफलता के रूप में मिल रहा है। आज आपके सभी काम बड़ी आसानी से फटाफट निपटते चले जाएंगे और वो काम तो अवश्य ही पूरे हो जाएंगे जिन कार्यों की आपने पिछले दिनों प्लानिंग की थी। आज कार्य क्षेत्र में परेशानियां जरूर रहेंगी, कहीं ना कहीं आपके प्रतिद्वंदी आपको परेशान करने का, आपको नीचा दिखाने का प्रयत्न करेंगे, लेकिन आप डरिएगा मत। चुप्पी और धैर्य आज यही आपका हथियार है। फैशन और ग्लैमर वर्ल्ड से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है, अच्छी सफलता मिलने वाली है। आज किसी पर भी आंख बंद करके भरोसा मत करिएगा, नुकसान होगा। अपने प्रेमी से हो सके तो ज्यादा से ज्यादा समय व्यतीत करिए उनके साथ, इससे संबंध भी मजबूत होंगे और आपको मानसिक शांति भी मिलेगी। दाम्पत्य जीवन में स्थिति थोड़ी अच्छी नहीं दिखाई पड़ती, थोड़ी मतभेद तूतू मैं मैं हो सकती है। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, दिन अच्छा नहीं है, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा और सेहत में आज उतार चढ़ाव की स्थिति दिखाई पड़ रही है। पुराने रोग आपको परेशान कर सकते हैं। आज का दिव्य महाप्रयोग कर लीजिएगा। आज मैंने कई सारे दिव्य प्रयोग बताए हैं, उनमें से कोई एक कर लीजिए। अगर शनिदेव से पीड़ित है, कुंडली में महादशा शनिदेव की चल रही है या शनिदेव कुंडली में कमजोर अवस्था में होकर के पीड़ित कर रहे हैं, तो आप ये आज का दिव्य महाप्रयोग कर लीजिएगा, काम बन जाएगा। वाहन चलाते समय जरा सावधानी रखिए। लकी अंक आपके लिए आज सात और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। और बात अगर वृषभ राशि की की जाए तो चंद्रमा गोचर कुंडली में जिस प्रकार की स्थिति आपके लिए बना रहे हैं वो कहीं ना कहीं आज आपको इस प्रकार से प्रेरित करेंगे कि आप अपनी मनमानी करें। मनमानी गलत नहीं है, परंतु गलत तरीके से जब मनमानी आप करेंगे तो आपको नुकसान हो जाएगा। आज दिमाग में कई कार्यों की प्लानिंग बनती रहेगी, ऐसे में कोई खास फैसला कर पाना या कोई महत्वपूर्ण फैसला कर पाना ठीक नहीं है। हो सकता है लगातार जो आपके मन में चल रहा हो, बार-बार नई-नई योजनाएं आ रही हो, हो सकता है जिस महत्वपूर्ण विषय पर आपको फैसला लेना हो उस पर गहराई से आप विचार न कर पाएं। रिश्तों की बात अगर चल रही है, यानी रिश्ते की बात चल रही है, विवाह से रिलेटेड बात चल रही है, तो आज हो सकता है उसमें कोई विलंब आ जाए, कोई परेशानी आ जाए, अभी वो फैसला पूर्ण नहीं होगा, यानी विवाह से संबंधित अगर बातचीत चल रही है तो काम आज नहीं बनेगा। नई नौकरी ज्वाइन करने की सोच रहे हैं तो एक दो दिन का भी समय मांग लीजिए, विचार करिए और तभी निर्णय लीजिए। उत्साह आज आपके अंदर जबरदस्त है, सुस्ती की स्थिति बिल्कुल समाप्त हो जाएगी, नई ऊर्जा का संचार होगा और आपको चाहिए कि आपकी ये ऊर्जा अपने जितने भी पीछे के छूटे हुए पुराने कार्य हैं उनको पूरा करने में लगाएं, अपनी जिम्मेवारियों को पूरा करने का प्रयत्न करिए, आप पूरा कर पाएंगे। कोई खास चीज आज आपको मिल सकती है जो आपके मन में खुशी उत्पन्न करने वाली है। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आज अपने कर्मचारियों पर आपको अधिक ध्यान देना होगा। हो सकता है आपका कोई कर्मचारी ऐसा कोई कार्य कर जाए जिससे आपको बड़ा नुकसान हो। दुश्मनों की संख्या दिन प्रतिदिन कम होती चली जाएंगी और आप देखेंगे कि अब आपके शत्रु भी आपसे मित्रवत व्यवहार करना चाहते हैं। कार्यक्षेत्र में आज सावधानी रखनी होगी। काम की अधिकता और जल्दबाजी में आपसे चूक हो सकती है। हालांकि नौकरी पेशा लोगों की बात करूं तो कार्यस्थल पर आज आपकी अहमियत बढ़ी रहने वाली है, इससे आपको खुशी महसूस होगी और शाम के, के समय में दोस्तों के साथ बहुत बढ़िया समय बीतेगा। अपनी जिम्मेवारियों से बस मत भागिए, अपने जिम्मेवारियों को पूर्ण करते हुए चलिए। जीवन साथी से आज थोड़ी परेशानी हो सकती है और प्रेमी के साथ तू तू मैं मैं की स्थिति बन सकती है। हालांकि आपको ज्यादा कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं, बस आप उनके साथ समय निकाल करके थोड़ा समय दीजिए, सभी गलतफहमी दूर हो जाएगी। कंप्यूटर फील्ड से जुड़े विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया समय है और सेहत पर आप अपने ध्यान दीजिए। पुराने रोग उभर सकते हैं, पेट से संबंधित परेशानी या पेट खराब होने से संबंधित परेशानी हो सकती है। गायत्री मंत्र का जप आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगा। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। और बात अगर मिथुन राशि की करें तो मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। कोई आपसे कुछ बात करना चाहता है या कोई बात कर रहा है तो उसका उत्तर बहुत ही सोच विचार करके आपको देना चाहिए। आज कार्यक्षेत्र में आपकी जिम्मेवारी बढ़ने वाली है, सफलता भी मिलेगी, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। अपने कॉन्फिडेंस के दम पर हर काम में आप सफल रहेंगे। जरूरत से ज्यादा जोश मत दिखाइए और अपनी क्षमताओं का सटीक ढंग से पूर्वानुमान लगा करके ही काम कीजिए। आज बड़े से बड़ा काम भी आप पूरा कर लेंगे। और कहीं भी कार्यस्थल पर भी हैं तो अगर आपको काम कराना है, नेतृत्व आपको करना है तो टीम वर्क करिए। मिलकर किए गए कामों में सफलता अत्यधिक मिलने की संभावना है। कार्यक्षेत्र में अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। कला, संगीत या किसी रचनात्मक कार्य में आपका रुझान बढ़ने वाला है। वास्तव में देखा जाए तो आज आप जो भी करेंगे थोड़ा अलग ढंग से करेंगे, स्टाइलिश ढंग से करेंगे। जिस काम में हाथ डालने के लिए मन में हिचकिचाहट हो रहा हो, मन मना कर रहा हो, उसे आज छोड़ देना है, बिल्कुल उसमें हाथ नहीं लगाना। प्रेमी से आज अचानक कोई खुशखबरी मिल सकती है, इससे आपका मनोबल बढ़ेगा। जीवन साथी से संबंध मजबूत होंगे, घर का माहौल बड़ा ही सुखद और खुशहाल होगा। विद्यार्थी वर्ग को आज तनाव मिलने वाला है, विशेषकर कमर्शियल फील्ड के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए आज थोड़ी परेशानी है। मेहनत अत्यधिक लेकिन सफलता उसके अनुपात में कम मिलने वाला है। आलस्य और थकान आपको आज परेशान कर सकते हैं। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। और बात अगर कर्क राशि की करें तो आज व्यापार में सब कुछ सामान्य रहने वाला है। किस्मत आपको बड़े मौके देती चली जाएगी, इस मौके का लाभ उठाइए। जो भी कार्य है उसे आप पूरा करने के लिए प्रयत्न करिए। मेहनत के भरोसे आज आपके सारे कार्य पूरे हो जाएंगे। आज आपको अचानक कहीं से धन लाभ भी हो सकता है। किसी सहयोगी से आपको अच्छा फायदा भी मिल सकता है। और आज आप सिर्फ अपनी खुशी के लिए किसी से जबरदस्ती काम मत करवाइए, ये सोचकर के काम करिए और करवाइए कि सबको और इस काम से सबसे सबको इस काम से लाभ मिले। संतान के साथ आज आपके संबंध बहुत अच्छे रहने वाले हैं। धैर्यपूर्वक और सहानुभूति के साथ की गई बातचीत आपके सभी कार्यों को पूर्ण करा देगी। कागजी कार्य अगर कर, कर रहे हैं तो उसे अकेले ही पूरा करें, बीच में किसी की उसमें दखलंदाजी न ले, हो सकता है गलती हो जाए। और कार्यक्षेत्र हो या व्यापार का स्थल, वहां पर विवाद का आज आपको सामना करना पड़ सकता है। बस इतना ध्यान रखिए कि आज का काम आपको आज ही पूरा कर लेना है। अगर विवाद भी है तो उसे आज ही निपटा दीजिए। निजी संबंधों में स्पष्टता बहुत जरूरी है और आज देखा जाए तो आपको कोई गलत फहमी हो सकती है, सो बड़ा सावधान रहिएगा। प्रेमी का सहयोग मिलेगा। आज आपको अपनी वाणी पर संयम रखना होगा। मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए देखें तो दिन बढ़िया नहीं है, अपने ही साथियों के षड्यंत्र का शिकार आप हो जाएंगे। और सेहत की बात करूं तो पेट दर्द की शिकायत हो सकती है, गला खराब होने की भी शिकायत आज आपको हो सकती है, सावधान रहिए। मसालेदार भोजन से बचिए। गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करिए अथवा श्रवण करिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। और बात अगर सिंह राशि की करें तो ऑफिस में सलाह देने से भी और लेने से भी आपको दोनों में बचना चाहिए। कामकाज के मामलों में आज सलाह मिलेगी और अगर मिलती है तो वो ले लीजिए, परंतु आपको देना नहीं है। यही आपके आज आपको ध्यान में रखना है। यही आपके लिए मुख्य सूत्र है जो काफी महत्वपूर्ण है। आपकी उम्मीदों और प्रयासों में देखा जाए तो जबरदस्त तालमेल रहने वाला है। आज आप हर दिशा में प्रयास करेंगे और हर दिशा में आपको सफलता मिलेगी ही मिलेगी। लेकिन एक बार में एक ही काम करिए, ज्यादा काम उठा लेंगे सारे काम पूर्ण नहीं कर पाएंगे। कठिन परिस्थितियों में खुद पर कंट्रोल रखना होगा और आज आप पूरे दिल और दिमाग से काम करेंगे, फलस्वरूप आपको सफलता अवश्य मिलेगी। अपनी मेहनत से लगभग हर तरह की परेशानियों को आज आप दूर कर लेने वाले हैं। व्यापारी वर्ग हैं या कार्यक्षेत्र आप नौकरी करते हैं, जैसा चाहेंगे बस वैसा ही होने वाला है। परिस्थितियां आज बिल्कुल अच्छी हैं, व्यापार बहुत बढ़िया चलेगा, रुका हुआ पैसा भी आ सकता है।
परिवार में अगर कोई समस्या है तो उसकी अनदेखी आपको भारी पड़ेगी, सो पारिवारिक समस्याओं का हल जरूरी है। और आज अपने लव पार्टनर को लेकर आप एक्स्ट्रा परेशान हो सकते हैं या किसी ऐसी बात को लेकर के दिमाग पर डाल सकते हैं जिसकी जरूरत नहीं है। इससे संबंध बिगड़ने का डर है, संबंध टूट सकता है। जीवन साथी की कोई कड़वी बात आप गंभीरता से उसे ले सकते हैं और हो सकता है इसके चलते पूरा दिन आपका मन उदास में रहे, मन से आज दुखी रहे। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मेहनत कीजिए, कोशिश करिए, सफलता मिलती चली जाएगी। आपके लिए सब कुछ बहुत बढ़िया है। स्वास्थ्य आज आपका सामान्य रहने वाला है। गाय को रोटी देना लाभदायी होगा, लेकिन उससे भी ज्यादा लाभदायी होगा आज का दिव्य महाप्रयोग कर लेना। लकी अंक आपके लिए छह और लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। और बात अगर कन्या राशि की करें तो आपका व्यक्तित्व आज बहुत ही आकर्षक रहने वाला है। लोगों से घुलने मिलने और बात करने का प्रयास कीजिए, जिससे भी बातचीत करेंगे उसके ऊपर आपका प्रभाव पड़ेगा। और आज कोई भी ऐसी बात जो जरूरी बात है उसे तोड़ मरोड़ कर पेश मत करिए, सीधी बात कहिए। आज आपको व्यय पर और वाणी पर दोनों पर नियंत्रण कर रखना है। कोई नया प्रेम प्रसंग आज प्रारंभ हो सकता है। धन कमाने के कई विचार आज आपके मन में लगातार आ सकते हैं, जो कि आपके लिए फायदेमंद है। और किसी निवेश के लिए धन बचत करने की बात आपके मन में आज आएगी और ये बहुत बढ़िया है। खर्चों में आपको थोड़ी कटौती करनी होगी। ये बात ठीक है कि त्योहार का समय है और खर्च में वृद्धि हो जाती है, परंतु खर्चों में कटौती बहुत जरूरी है, क्योंकि यही कटौती आप आगे चलकर के निवेश करेंगे जिससे आपको बड़ा फायदा होगा। व्यापार में महत्वपूर्ण सफलता मिलने की स्थिति बन रही है, व्यापार में फायदा होगा। आज देखा जाए तो आप सम्मान के हकदार होने वाले हैं, चाहे वो कार्यस्थल हो, व्यापार स्थल हो, आप सम्मान के ही हकदार हैं। आज आपको अपने नौकरों पर ज्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए, हर जगह अपनी देखरेख में ही काम करवाइए। और आज बच्चों की बात की अगर आप अनदेखी करेंगे तो नुकसान हो जाएगा। अपने प्रेमी के साथ संयम से पेश आइए, संयम के साथ रहिए, किसी भी मामले में जबरदस्ती मत करिए, अपनी भावनाएं जबरदस्ती थोपने की कोशिश मत करिए, वरना दुखी होना पड़ेगा। और दाम्पत्य जीवन में स्थिति बिल्कुल सामान्य। लॉ फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, सफलता मिलने वाली है। पेट के रोग से आप परेशान हो सकते हैं, सो बाहर का भोजन करने से बचिए और सोच समझ करके ही भोजन करिए। आज जरूरतमंद को भोजन कराइए और साथ ही साथ आज का दिव्य महाप्रयोग कर लीजिए। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए पिंक है। और बात अगर तुला राशि की की जाए, दिन की शुरुआत आराम से होने वाली है। आपका मिजाज आज थोड़ा मनमौजी रहेगा। कामकाज के लिहाज से भी देखा जाए तो आप बिल्कुल सही दिशा में जा रहे हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं। नया मौका सामने आने पर आप उस मौके को अपने कंट्रोल में ले लेंगे। आपको एक्स्ट्रा नए मौके की तलाश करने की आवश्यकता नहीं है। जो मौका सामने आएगा बस उसे ही लपक लीजिएगा, फायदा होगा। किसी नई शुरुआत के बारे में विचार करने के लिए बहुत बढ़िया दिन है। धैर्य से आगे बढ़िए। अपने लक्ष्य को पाने के लिए धैर्य की बहुत आवश्यकता है। धैर्य के साथ शुरुआत करिए, सफलता आपको मिलेगी और आज आपके सोचे हुए सारे काम पूर्ण होने वाले हैं। जो जरूरत बाकी रह गई है उन्हें भी आज पूरा करना आपका लक्ष्य होगा और आप उसे पूरा कर लेंगे। आज आप सक्रिय रहेंगे। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आज आप वही करेंगे जो आप चाहते हैं, परंतु एक बात बता दूं, थोड़ी परेशानी हर मामले में आएगी, हर कार्य में विघ्न और बाधा उत्पन्न होगा, आपको धैर्य रखना होगा। लव पार्टनर आपका सम्मान करेगा। पार्टनर के साथ आज आपका ज्यादा समय बीतेगा, जो कि आपके लिए बहुत बढ़िया है। और आज जो भी काम आप कर रहे हैं, मौजूदा काम को छोड़ने का अगर इरादा मन में है तो ऐसी गलती मत करिएगा, नहीं छोड़ना है। आज आपकी परेशानियां बढ़ेंगी, मैं पहले बता चुका हूं। खर्च हो सकता है बढ़े, जिसके चलते दुखी और निराश भी आप होंगे, लेकिन मेरी राय मानिए, धैर्य बना करके रखिए, ये वक्त निकल जाएगा। आज आपका स्वभाव भी थोड़ा गुस्सैल हो सकता है। अपने प्रेमी की भावनाओं को समझिए, उनका सहयोग करिए और जीवन साथी की पसंद का कोई गिफ्ट जीवन साथी को दीजिए, दिन बन जाएगा। सरकारी कर्मचारियों की अगर बात की जाए तो अधिकारियों से पूरा पूरा सहयोग मिलने का योग है। और लॉ फील्ड के विद्यार्थियों की अगर बात की जाए तो जबरदस्त सफलता मिलने वाला है, दिन बहुत बढ़िया है। सेहत की बात करूं तो मामूली शारीरिक कष्ट का सामना आपको करना पड़ सकता है, नहीं बहुत कोई बड़ी परेशानी नहीं है। आज किसी धार्मिक स्थल में जाकर के दर्शन करिए, शीश नवाइए, हर समस्या से मुक्ति मिलेगी। लकी अंक नौ, लकी कलर आपके लिए काला है। और बात आज वृश्चिक राशि की करें तो आज आप अपनी जिज्ञासा और अपनी इच्छा शक्ति के दम पर जीवन के कई क्षेत्रों में सफलता प्राप्त कर लेंगे। मानसिक तौर पर अगर देखा जाए तो आज आप बहुत सक्रिय रहने वाले हैं। नौकरी में प्रमोशन की बात चल सकती है या चलेगी। कार्यस्थल पर अपनी वस्तुओं को आपको संभाल करके रखना होगा, इधर-उधर होने का खतरा है। और आज आपके रूटीन में कुछ बदलाव हो सकता है। किसी करीबी व्यक्ति का स्थानांतरण हो सकता है, जिसके चलते हो सके हो सकता है आपको एक्स्ट्रा कार्य करना पड़ जाए। प्रेमी के साथ समय बीतेगा। नौकरी या व्यापार ज्यादा से ज्यादा आज फायदा मिलने वाला है, काम बहुत बढ़िया रहेगा। पारिवारिक जीवन सुखद और संतोषपूर्ण रहने वाला है। व्यापार के प्रति व्यापार में प्रगति के योग बन रहे हैं। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो अच्छा लाभ होने वाला है। और आज आपको भाइयों और दोस्तों से सहयोग नहीं मिलेगा। सो जो भी करना है अपने बदौलत करना है, किसी के सहयोग के भरोसे अगर बैठे हैं भूल जाइए। प्रेम संबंधों की बात करूं तो पार्टनर के साथ चली आ रही परेशानियां आज खुद ब खुद खत्म हो जाएंगी। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। अपने दोस्त या साथ के कर्मचारी को अगर आप प्रपोज करने वाले हैं तो ये बात ध्यान रखिएगा, स्वीकार किए जाने की संभावना बहुत ज्यादा है। आईटी फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, सहयोग से सफलता मिलेगी। आपके लिए सफलता के दृष्टिकोण से देखा जाए बहुत बढ़िया सब कुछ। सेहत की बात करूं तो अपने सेहत का ख्याल रखिए, माता पिता का आशीर्वाद लेकर के ही घर से बाहर जाइए, सभी काम बनते चले जाएंगे। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए आज लाइट ब्लू है। और बात अगर धनु राशि की करें तो आज आपकी ऊर्जा चरम पर रहने वाली है, आपकी कोशिशें पूरी हो जाएंगी। जो काम आप हाथ में लेंगे उसे बड़े ही आराम से सफलतापूर्वक पूर्ण कर लेंगे। आज आप दोस्तों की संगति में दिए जाने वाले समय में थोड़ी कटौती करिए और वही समय अपने प्रेमी को, अपने जीवन साथी को, अपने परिवार को दीजिए। यानी इधर उधर जो समय आपका व्यर्थ होगा, कहने का मतलब है वो अपने परिवार को दीजिए। कुछ अन्य जिम्मेवारियां भी आपकी बहुत सारे दिनों से बहुत सारी जिम्मेवारियां हैं जो लटकी पड़ी हैं, उन्हें आज आपको पूरा करना होगा, प्रयास करना होगा, वो पूर्ण हो जाएंगे। कामकाज ज्यादा होने से आप परेशान हो सकते हैं। पैसों के मामले में लापरवाही करना ठीक नहीं है। और प्रेम संबंधों की बात करूं तो आज पार्टनर के साथ समय बीतेगा जो कि बहुत बढ़िया है। हो सकता है पार्टनर आपके दिल की बात समझ जाए और जो आप चाहते हैं यानी प्रेम संबंधों को विवाह में अगर बदलने की सोच रहे हैं तो हो सकता है प्रेमी ही अपनी तरफ से पहल इस बात को क्यों लेकर के करे। लव लाइफ बहुत अच्छी है। दाम्पत्य जीवन सामान्य। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मानसिक तनाव रहने वाला है। पढ़ाई में सहयोग नहीं मिलने से आज आप दुखी रहेंगे। सेहत को लेकर के आज जरा सावधान रहिए और किसी भी तरह का शारीरिक जोखिम लेने से आज आपको बचना चाहिए। भगवान शिव का शहद से आज अभिषेक करिए। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आज आपके लिए मैजेंटा है। और बात अगर मकर राशि की करें तो नए विचारों और नए नजरिए की जरूरत आज आप महसूस करेंगे। आपके जीवन का यह एक बहुत ही कारगर और सकारात्मक दौर सिद्ध होने वाला है। आपकी चाहत, आपकी ताकत और आपकी मेहनत के कारण सकारात्मक दृष्टिकोण बनाइए, इसे फालतू मत जाने दीजिए। अचानक धनलाभ हो सकता है। ऋण लेने की कोशिश कर रहे हैं तो आज मंजूरी मिल सकती है, यानी अगर बैंक से आप प्रयत्न कर रहे हैं तो आज, कल, परसों आने वाले दिनों में आपको ऋण से संबंधित आपका काम, आपका कागज फाइनल हो जाएगा। करियर में अगर छलांग लगाने पर विचार कर रहे हैं, बिल्कुल सही समय है, परंतु एक बार अपने निजी संबंधों को टटोल लीजिए, किसी अपने से राय मशवरा कर लीजिए और फिर आगे बढ़िए, सफलता आपको मिलेगी। अपने गुस्से पर आपको कंट्रोल रखना होगा। खुद पर ध्यान देंगे तो बड़े से बड़ा काम भी आप बड़ी आसानी से और जल्दी पूरा कर जाएंगे। कामकाज में देरी होने से आज आप परेशान हो सकते हैं, परेशान मत होइए। व्यापार में थोड़ी भी लापरवाही बड़ी परेशानी खड़ी कर सकती है और किसी को लव प्रपोजल भेजने की कोशिश कर रहे हैं तो एक बात आपको बता दूं, सफलता मिलने वाली है। मन की बात आज किसी से भी शेयर मत करिए।
लव पार्टनर को लेकर के बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आपका पार्टनर आपको धोखा नहीं दे रहा। और कोई गिला, कोई शिकवा, कोई परेशानी है तो मिलकर के बातचीत करिए, हर गलतफहमी दूर हो जाएगी। जीवन साथी से आज आपको मदद मिलेगा, जीवन साथी के सहयोग से आपको खुशी मिलने वाली है और विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया रहेगा। सेहत की बात करूं तो थकान और आलस्य आप पर हावी रहने वाला है। कमर दर्द और पेट के नीचे पेट के नीचे के हिस्सों में थोड़ी परेशानी हो सकती है। घर के पूजन स्थल पर बैठकर पांच मिनट ध्यान करिए और आज का दिव्य महाप्रयोग अवश्य कर लीजिएगा, राहत मिलेगी। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज पीला रहने वाला है। और बात अगर कुंभ राशि की करें तो आज आपको अपनी मन मर्जी का कोई काम करने या किसी मनोरंजन के कार्यक्रम में शामिल होने का मौका मिल सकता है। जो भी रुकावटें जीवन काल में आ रही थी वो अब जल्द ही खत्म होने वाली हैं। आज एक के बाद एक कई ऐसे मामले आएंगे जिसमें आप व्यस्त हो जाएंगे, आपके काम की सूची बढ़ने वाली है। हर मामले में आपको सावधान होकर के काम करना है, भावुक होकर के कोई काम मत करिए। धर्म और कानून से जुड़ी किसी गतिविधि में आज आप शामिल होंगे। किसी काम को करिए तो मन लगाकर करिए। आज व्यापार और कार्यक्षेत्र में थोड़ी बहुत परेशानी आती जाती रहेगी, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। भाग्य आपके साथ है, भाग्य का सहयोग आपको पग पग पर मिलता रहेगा। और आज प्रेमी के साथ आपकी ट्यूनिंग अच्छी होगी, प्रेमी की भावनाओं को बिना बोले आप समझ जाएंगे। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो समस्याओं का समाधान सीनियर के सहयोग से होगा। सावधान रहिए, इस बात को लेकर के ध्यान रखिए। मौसम के चेंजिंग के कारण, मौसम में बदलाव के कारण हो सकता है थोड़ी परेशानी हो, वैसे कोई बहुत बड़ी सेहत से संबंधित परेशानी नहीं होने वाली है। किसी विद्यार्थी को शिक्षा से संबंधित वस्तु उपहार स्वरूप आज भेंट दीजिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। और बात अगर मीन राशि की करें तो अगर आप अविवाहित हैं तो आपका विवाह जल्द ही तय होने वाला है। कोई नया रिश्ता आज आपके सामने आ सकता है। अचानक यात्रा करनी पड़ सकती है। व्यापारिक पार्टनर से यदि अनबन चल रही है तो आज वो दूर हो जाएगी। आज खरीदारी बहुत सरल और फायदेमंद रहने वाली है। परिवार की सिफारिश पर कोई बड़ी खरीदारी भी आज आप कर सकते हैं। कोई पसंदीदा वस्तु आज आपको मिल सकती है। और आज आपकी सफलताओं की सूची चरम पर रहने वाली है, यानी बढ़ती चली जा रही है, यानी बहुत बढ़िया है दिन। आज व्यापार में लाभ होगा, लाभदायक सौदे होंगे। ऑफिस या फील्ड में किसी से बहस हो सकती है, आपको जरा सावधान रहना चाहिए। अपने प्रेमी की भावनाओं की कद्र करनी होगी, उनकी भावनाओं को समझिए, उन पर अपनी भावनाएं मत थोपिए। और जीवन साथी के साथ संबंध बहुत अच्छे हैं। शाम के समय जीवन साथी के साथ आप कहीं घूमने के लिए जा सकते हैं। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो पढ़ाई में मन न लगने के कारण आज आप परेशान हो सकते हैं। सेहत का ख्याल रखिए, मौसम परिवर्तन के कारण बीमारियां हो सकती हैं, वैसे किसी बड़े रोग का योग नहीं है।
आज आपको चाहिए किसी सन्यासी या साधु को कुछ पैसे दान में देना या भोजन कराना लाभदायी होगा आपके लिए। लकी अंक आपके लिए आज 9 और लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।